नमस्कार दोस्तों, स्वाति भक्ति एंड ब्लॉग में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करूँगी आप सब बहुत अच्छे होंगे, हम लोग भी अच्छे हैं। दोस्तों, आप सभी से निवेदन करना चाहूँगी कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आने पर हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आपको किसी भी तरह का वीडियो चाहिए, किसी भी तरह पूजा पाठ से रिलेटेड, तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मैं उस पर आप सभी के लिए वीडियो ला करके दूँगी। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि योगिनी एकादशी पे गंगा स्नान करने का महत्व क्या होता है। दोस्तों, हम सभी को पता है योगिनी एकादशी यानी कि एकादशी में हम लोग विष्णु देव का पूजा पाठ करते हैं। विष्णु देव का पूजा पाठ एकादशी के दिन जो भी व्यक्ति करते हैं उन्हें मन चाहा फल जरूर मिलता है। एकादशी के दिन हम लोग विशेष रूप से विष्णु देव को पूजते हैं। जैसे कि हम लोग गुरुवार के दिन विष्णु देव को पूजते हैं, उसी तरीका से एकादशी के दिन विष्णु देव को पूजना चाहिए। अगर आपके पास संभव हो तो इस दिन आप छोटा मोटा सत्यनारायण भगवान जी का भी पूजा जरूर रखिएगा। यानी कि एक सत्यनारायण भगवान जी का पूजा होता है जो कि विशेष रूप से मंदिर पे कराया जाता है पूरे भव्य रूप से, और एक होता है जो आप घर में पूजा पाठ कराते हैं, उसी समय आपको हवन कर लेना है। इस तरीका से दो तरह से सत्यनारायण भगवान जी का पूजा होता है। दोस्तों, योगिनी एकादशी इस बार 14 जून बुधवार को है। योगिनी एकादशी के दिन आप सभी को मैं बता दूं कि पूजा करने का शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह छः बज के चालीस मिनट से लेकर के ग्यारह बज के बीस मिनट तक। दोस्तों, अगर इस बीच, इस शुभ मुहूर्त के बीच जो भी व्यक्ति गंगा स्नान करते हैं, विष्णु देव का पूजा करते हैं, उनको मन चाहा फल जरूर मिलेगा। हम सभी को पता है दोस्तों कि एकादशी के दिन हम लोग कुछ महत्वपूर्ण बातों का ध्यान रखते हैं। जैसे कि बहुत सारे लोगों का कहना है कि इस दिन चावल नहीं खाना चाहिए, इस दिन रोटी का सेवन करना चाहिए, और पूजा पाठ कैसे करें, पूजा पाठ में क्या गलती नहीं करें, आज मैं आपको बताऊंगी। दोस्तों, विष्णु देव का पूजा तो हम लोग प्रत्येक दिन करते हैं, लेकिन आप सभी को विशेष रूप से अपने मन की मनोकामनाएं योगिनी एकादशी के दिन विष्णु देव को कहना है। और साथ ही साथ दोस्तों, आप सभी को पता है कि हमारे घर के आसपास गंगा जी जरूर बहती हैं, यानी कि गंगा का नदी हमारे घर के आसपास ज़रूर रहता है। योगिनी एकादशी के दिन आप सभी गंगा का स्नान जरूर करें। दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं, गंगा स्नान बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है हर एक व्यक्ति के लिए।
अगर हमसे बड़े से बड़े गलती होती है, यानी कि हम किसी भी तरह का किसी को ठेस पहुंचाते हैं या कोई भी गलत काम करते हैं, तो साल भर में कुछ ऐसे दिन आते हैं जिस दिन गंगा स्नान करने से आपका जन्मों जन्मों का पाप नष्ट हो जाएगा। आप सभी को पता है कि साल भर में भर में गंगा दशहरा आता है। इस दिन जो भी व्यक्ति गंगा के स्नान करते हैं, गंगा माँ में पूजा पाठ करते हैं, उनकी सारी मनोकामनाएं तो पूर्ण जरूर होंगी और साथ ही साथ उनकी सारी पापों का भी निवारण होगा। दोस्तों, योगिनी एकादशी के दिन आप सभी को गंगा जी का स्नान जरूर करना चाहिए। कहा जाता है कि जन्मों जन्मों का पाप इस दिन गंगा स्नान करने से उतर जाता है। साथ ही साथ आप सभी पूजा के शुभ मुहूर्त में ही अगर गंगा स्नान करती हैं तो यह बहुत ही अच्छा माना गया है। नहीं तो अगर आप सुबह पाँच बजे या छः बजे के पहले गंगा स्नान करती हैं तो यह भी बहुत ही अच्छा माना गया है। योगिनी एकादशी के दिन गंगा स्नान तो करना ही चाहिए, साथ ही साथ अगर आप किसी भी दिन गंगा स्नान करती हैं तो ध्यान रहे सूर्य उदय के पहले गंगा स्नान कर लेना चाहिए। माना जाता है कि सूर्य उदय के पहले अगर आप गंगा में जा कर के नहाती हैं, पूजा पाठ वहाँ कर, करती हैं और सूर्य जैसे ही उगते हैं उन्हें पहला जल अर्पित करती हैं गंगा माँ से लेकर के, तो यह आपके लिए बहुत ही अच्छा लाभदायक फल मिलने वाला है। दोस्तों, योगिनी एकादशी के दिन आप सब तो विष्णु देव का पूजा करेंगे ही, साथ ही साथ आपको गंगा माँ का भी पूजा करना है। आप इसके लिए गंगा स्नान जाएं, वहाँ पे आप अगर नहा के जाती हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो गंगा स्नान में जा कर के स्नान करें। उसके बाद गंगा नदी से निकल करके आपको वहाँ पे किसी भी कोने पे जा कर के फूल, अक्षत और दिया बाती जरूर करना है। प्रसाद के रूप में योगिनी एकादशी यानी कि विष्णु देव का दिन, तो आप इस दिन केला, गुड़ और चना का भोग जरूर लगाएं। घर में अगर आप पूजा कर रही हैं, बाहर नहीं जा पाती हैं, तो आप जब भी नहाने के लिए जाएं तो उसमें दो से चार बूंद गंगा पानी डाल करके, गंगा जी का पानी डाल करके उसके बाद ही नहाएं। ऐसा करने से भी आपको उतना ही फल मिलेगा जितना कि आप गंगा नदी में जा कर के नहाते हैं। उसके बाद आपको इस दिन विष्णु देव का पूजा पाठ करना है, सत्यनारायण भगवान जी का कथा सुनना है। अगर आपको कथा चाहिए तो हमें कमेंट कीजिएगा, मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। साथ ही साथ आपको इस दिन विष्णु देव का पूजा करने के साथ साथ माँ गंगा का भी पूजा करना है।
माँ गंगा का पूजा बहुत ही सरल विधि से आप घर बैठे भी कर सकती हैं। एक लोटा जल लेकर के उसमें माँ गंगा का थोड़ा सा जल डाल करके और उसी लोटा में आपको फूल, अक्षत और प्रसाद के रूप में आपके पास जो भी है, अगर गुड़ है तो बहुत ही अच्छी बात है, डाल करके अगर आपके घर के पास केला का वृक्ष है तो उसमें आप जा कर के दे दीजिएगा। माँ गंगा का जाप जपते हुए आपको जल देना है। अगर आपके पास केला का वृक्ष नहीं है तो आप इस जल को किसी भी पेड़ पौधा में डाल करके माँ गंगा का ध्यान करना है। साथ ही साथ आपको विष्णु देव का भी पूजा पाठ बहुत ही अच्छे से महत्वपूर्ण से करना है। पूजा का शुभ मुहूर्त के अंदर ही आपको पूजा पाठ कर लेना है। और इस दिन अगर आप गंगा स्नान करने जाती हैं और साथ ही साथ वहाँ से जल भर के लेके आती हैं तो विष्णु देव के ऊपर छिड़काव जरूर कीजिएगा। ऐसे पूजा पाठ करने से आपकी सभी मनोकामनाएं भी पूर्ण होंगी। अगर आपके ऊपर किसी भी तरह की ग्रह दोष है वो भी कट जाएंगी। घर में किसी भी तरह का कोई भी बुरा साया है, कलेश है, वह भी हट जाएगा। इसलिए आप सभी योगिनी एकादशी के दिन गंगा स्नान जरूर कीजिएगा। साथ ही साथ गंगा जी जो लाती हैं आप जल, गंगा जल भर के घर ले आइएगा, उसे एक आम के पल्लू से उस जल में डाल करके अपने घर के चारों ओर छिड़काव जरूर कीजिएगा। कहा जाता है कि अगर आपके घर में निगेटिव वाइज हैं तो वह हट जाएंगे और पॉजिटिव एनर्जी आ जाएंगे। अगर घर के किसी भी कोने में नेगेटिव एनर्जी है तो वह ज़रूर से ज़रूर हट जाएगा और पॉजिटिव एनर्जी आपके घर में हमेशा के लिए आ जाएगा। इस तरीका से आप इस दिन गंगा स्नान करना ना भूलें और गंगा स्नान आप इस दिन ज़रूर कीजिएगा। उम्मीद करूँगी दोस्तों बताया हुआ पूजा पाठ पसंद आया होगा। पसंद आने पर वीडियो को लाइक, चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।